All dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. In this video you are watching annual examination environment model question paper class 5। तो बच्चों आज हम class 5 का हम पर्यावरण अध्ययन जो आपके मॉडल प्रश्न पर आधारित है तो क्वेश्चन लेके आए हुए हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहें, सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन को पूछे जाएंगे तो निष्कर्ष करते हुए डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, वैकल्पिक क्वेश्चन है, इसमें 10 क्वेश्चन आपको देखा जाएगा। तो वैकल्पिक क्वेश्चन में हम 10 क्वेश्चन को क्या देखेंगे, अच्छी तरह से देखिए और सीखिए। निम्न में कौन सा जानवर है जो अपनी गर्दन आसपास घुमा सकता है? उल्लू, गिरगिट, तोता या घोड़ा। तो बता सकते हैं कि इसका आंसर करेक्ट क्या होगा? तो करेक्ट आंसर होगा बच्चों उसका उल-, उल्लू जो होता है वो अपने गर्दन को चारों तरफ वो घुमा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर ए नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपके पास है, इंसान को ग्लूकोज तब चढ़ाया जाता है जब क्या बुखार आता है या खून की कमी हो जाती है या शरीर में ऊर्जा कम हो जाती है या अर्जिन हो जाता है। तो आपको बताना है बच्चों कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा शरीर में जब ऊर्जा कम हो जाता है तो उसे ग्लूकोज चढ़ाया जाता है। इसी तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चों, किस समूह के बीजों को अंकुरित करके खाया जा सकता है? तो सेम, अरहर, उड़द, चना, मूंग, मटर या मसूर, मूंगफली, गेहूं या अलसी, मूंग, मटर। तो ये समूह आपके पास दिया हुआ है, तो इसमें से चुनना है कि किसको हम बीजों को अंकुरित करते हैं, पानी में देने के बाद अंकुरित हो जाता है और उसको हम खाते हैं। तो आंसर भी आप चुन लिए होंगे बच्चों। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? ये रहा आंसर, देख रहे हैं बी नंबर होगा चना, मूंग और मटर जो होता है उसे हम अंकुरित करके खाते हैं। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों कि निम्न में से किस जल स्रोत से पीने का शुद्ध पानी प्राप्त नहीं होता है? क्या कुआं से, ट्यूबवेल से, झरना या गांव के किनारे का तालाब से? तो आपको बताना है बच्चों कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। इसमें पीने का शुद्ध पानी प्राप्त नहीं हो पाता है। तो चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, अंडा उबालते समय यदि पानी में नमक डाल दिया जाए तो क्या होगा? अंडा पानी के नीचे बैठ जाएगा या अंडा जल्दी से उबल जाएगा या अंडा फट जाएगा या अंडा पानी में थोड़ा देर ऊपर तैरने लगेगा। तो करेक्ट आंसर बच्चों क्या होगा, जल्दी से बताइए। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देख रहे हैं कि गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी तेल छिड़कने से क्या होता है? मच्छरों की संख्या बढ़ जाती है, नहीं ये गलत है। मच्छरों की संख्या घट जाती है, ये सही है। मच्छर काटना बंद कर देते हैं, ये भी आपका सही रहेगा। लेकिन केवल बीमारी फैलाने वाले मच्छर मर जाते हैं। इनमें से सही सबसे इंपॉर्टेंट क्या होगा ये आपको बताना है। तो गड्ढे में भरे पानी में यदि मिट्टी का तेल छिड़कते हैं तो मच्छर की संख्या क्या हो जाती है, वो घट जाती है, यानी वो मर जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों कि हैंड पंप से निकलने वाला पानी, अतिरिक्त पानी का सदुपयोग किया जा सकता है। किस लिए? तो बगीचों में प्रयोग करके, यानी बगीचे में प्रयोग करके हम हैंड पंप से निकलने वाले अतिरिक्त पानी का सदुपयोग किया जा सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि मच्छरों की संख्या में कमी होगी यदि क्या होगा? आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें और गड्ढों को भर दें। बी में है पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ रखें, हर हफ्ते उन्हें सुखाएं। सी नंबर में है गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी का तेल छिड़कें। या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सही सभी कथन सही है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा प्यारे बच्चों? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। तो आइए चलते हैं question number next. Next question को देख रहे हैं, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं, ये आपका आंसर पहले का था। अब क्वेश्चन नंबर दस की बात अगर करें तो मच्छरों के काटने से कौन सा रोग हो सकता है? मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया या उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या होगा बच्चों? आप जान भी गए आंसर। तो करेक्ट आंसर होगा आपका उपरोक्त सभी, यानी मच्छरों के काटने से मलेरिया भी होता है, डेंगू भी होता है और चिकनगुनिया भी होता है। तो आंसर आपका डी नंबर सही रहेगा। बच्चों अब ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे क्या लघु उत्तरीय प्रश्न से। तो ग्यारह से बीस तक आप देखेंगे। क्वेश्चन ये रहेगा, आप अपना स्वयं का म्यूजियम बनाना चाहते हैं तो म्यूजियम में रखी जाने वाले कोई दो चीज़ों का नाम बताएं। तो आप क्या लिखेंगे? पुराने सिक्के और पुराने चित्र को लिखेंगे। ये आपका सही आंसर होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर, यदि आप अंतरिक्ष में हैं तो आपके बाल किस प्रकार रहेंगे? तो आंसर क्या होगा? यदि हम अंतरिक्ष में हैं तो हमारे बाल खड़े रहेंगे। ये आपको लिखना है, इसे आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह बात करते हैं, पेट्रोल एवं डीजल से चलने वाले वाहनों से कौन सा प्रदूषण होता है? तो वायु प्रदूषण होता है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, यदि अचानक भूकंप आ जाए और आप घर के अंदर फंस जाएं तो क्या करेंगे? तो उसका आंसर होगा कि किसी मजबूत टेबल के नीचे हम बैठ जाएंगे और दीवार के कोने में खड़े हो जाएंगे। ये आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह बात करते हैं, ठंड के सीजन में हाथ में फूंक मारकर क्या करते हैं? तो हाथ को गर्म करते हैं और भुने हुए आलू को ठंडा करते हैं। ये आपको बच्चों लिखना होगा, ये आंसर सही है। सोलह नंबर क्वेश्चन की अगर बात करते हैं, कोई तीन खेलों के नाम लिखो जो आप खेलते हैं और उसमें खेल सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। आंसर क्या लिखेंगे? क्रिकेट, हॉकी और शतरंज को लिखेंगे। ये आपका सही है। झूम खेती में बीजों का कौन से तरीके से बोया जाता है? तो आंसर लिखेंगे झूम खेती में बीजों को छींट कर बोया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह, मध्य प्रदेश को सोया राज्य क्यों कहा जाता है? तो आंसर लिखेंगे मध्य प्रदेश में सोयाबीन की फसल सर्वाधिक होने के कारण इसे सोया राज्य कहा जाता है। इसे बच्चों याद रखेंगे, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन उन्नीस की बात करें, खरपतवार को जमीन में क्यों दबाया जाना चाहिए? तो इसका आंसर लिखिए, खरपतवार को जमीन में दबाए जाने से वह नष्ट हो जाती है। इस तरह से बच्चों आंसर को लिखने का प्रयास करेंगे।
और क्या होता है, जमीन उपजाऊ भी बनता है। इस क्वेश्चन की अगर बात करें तो किसे आदिवासी का साझा बैंक कहा जाता है? तो जंगलों को आदिवासी का साझा बैंक कहा जाता है। ये आप आंसर को लिखेंगे। बच्चों आते हैं आपको दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन से, जो कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पशुओं को पालने से कौन कौन से लाभ होते हैं? तो बता सकते हैं, हाँ बता सकते हैं आप। पशुओं से दूध, मांस आदि खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं। <clears throat> दूसरा क्या लिखे, कृषि कार्य के लिए खाद प्राप्त होती है। तीन में लिखेंगे कृषि कार्य में जुताई, सामान ढुलाई में सहायता प्राप्त होती है। इस तरह से बच्चों आंसर को लिखने का प्रयास कीजिए। और चौथा में लिखेंगे पशुओं से ऊन चमड़ा प्राप्त होता है जो दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होते हैं। आइए चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर बाईस पर। डॉक्टर किस यंत्र के द्वारा हमारे हृदय की धड़कनों को मापता है? क्या ऐसा और कोई भी माध्यम से जिससे हम अपने हृदय की धड़कनों को सुन सकते हैं? हाँ सुन सकते हैं। तो आंसर बच्चों क्या लिखेंगे, डॉक्टर स्टेथोस्कोप की सहायता से हमारे हृदय की धड़कनों को मापता है और हम भी किसी पाइप या पन्ने के रोल के माध्यम से अपने हृदय की धड़कनों को सुन सकते हैं। इस तरह से बच्चों आंसर को लिखने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, ऐसे किन्हीं पांच तरीकों के बारे में लिखिए जिससे पेट्रोल एवं डीजल की बचत हो सकती है। तो आंसर लिखिए, अधिक से अधिक सार्वजनिक वाहनों का प्रयोग किया जाना चाहिए। और दो में लिखेंगे लाल बत्ती जलने पर वाहनों को बंद कर दिया जाना चाहिए। और तीसरा में लिखेंगे सौर ऊर्जा आदि से चलने वाले वाहनों का प्रयोग करनी चाहिए। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं, इसे लिखने का प्रयास कीजिए। और चार नंबर में लिखेंगे साइकिल हो या साइकिल रिक्शा का अधिक से अधिक प्रयोग की जानी चाहिए। और पांचवा लिख सकते हैं बैटरी ऊर्जा से चलने वाले वाहनों का प्रयोग करनी चाहिए। इस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित को नक्शे पर दर्शाने हेतु संकेत बनाइए। तो कच्ची सड़क, स्कूल, जंगल को ये सबको आपको क्या बनाना है, मैप में दर्शाना है। तो कैसे दर्शाएंगे, तो ये लीजिए इस तरह दर्शाइए। कच्ची सड़क को इस तरह लिखेंगे, स्कूल को इस तरह दर्शाएंगे और जंगल को इस तरह और गांव को इस तरह से दर्शाएंगे। इसे यह को याद रखिएगा, क्योंकि स्कूल को यही इस तरह दर्शाया जाता है, जंगल को इस तरह दर्शाया जाता है, गांव को इस तरह दर्शाया जाता है और बादल को इस तरह दर्शाया, सॉरी तालाब को। तो इस तरह से बच्चों याद रखिए, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए न्यू न्यू अपडेट पाने के लिए। Thank you.